आज हम देखेंगे X-linked disorder क्या होता है। जो इससे पहले हमने देखा था genetic disorder, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम देखते हैं X-linked disorder क्या होता है। इसमें है first colour blindness and second होता है haemophilia. Colour blindness it occurs in about 8% and males and 0.5% in females. जो colourblindness होती है यह 8% मेल्स में पाई जाती है तथा 0.5% फीमेल्स में होती है। जो colourblindness है यह डिसीज़ फीमेल्स में मेल की अपेक्षा कम होती है। यह जो colourblindness है यह X-linked disorder है तथा यह mendalian disorder है जो किसी एक जीन में चेंज के कारण होता है। यह जो colourblindness disorder होता है यह रिसेसिव होता है, यह केवल होमोजाइगस कंडीशन में ही एक्सप्रेस होता है। colourblindness विजन दृष्टि में एक डिफेक्ट है जो किसी पर्सन के लिए रंगों के बीच अंतर करना मुश्किल बना देता है। जिस भी व्यक्ति को colourblindness होती है वह कलर के बीच वह डिफरेंस पता नहीं कर पाता है, इसे हम colourblindness कहते हैं। जैसे रेड एवं ग्रीन कलर, इनके मध्य जो डिफरेंस होता है उन्हें पता नहीं कर पाना ही colourblindness के लक्षण है। इसके बाद हम देखते हैं cause. Genetic genetic colour blindness जो होता है वह X-linked जीन के कारण होती है। मेल्स आमतौर पर इसमें अफेक्टेड होती हैं। जो colourblindness होती है उनमें मेल्स अफेक्टेड होते हैं क्योंकि उनमें जो क्रोमोजोम्स होती हैं उनमें एक्स होती हैं। यदि एक्स में, में जो जीन्स हैं वह अफेक्टेड होती हैं, जिससे जो मेल्स होता है वह अफेक्ट हो जाता है, जहाँ फीमेल्स को दोनों की ज़रूरत होती है। कुछ मेडिसिन जैसे एंटी डायबिटिक, इरिथ्रोमाइसिन, ये जो भी सिल्डेनाफिल, कार्डियक ग्लाइकोसाइड इत्यादि हैं जो इनके लिए यूज़ किए जाते हैं। इसमें हम देखते हैं जो फीमेल होती है यदि वह colourblindness है कि जो फीमेल होती है वह colourblindness जो फीमेल होती है उनमें यदि एक जीन अफेक्टेड होता है तो यह जो फीमेल होती है उनमें colourblindness एक्सप्रेस नहीं होता है, क्योंकि जो colourblindness है वह रिसेसिव डिसीज़ है। यह यदि दोनों जीन अफेक्टेड होते हैं तभी फीमेल्स में यह जो colourblindness डिसीज़ है वह एक्सप्रेस होता है। अतः जो फीमेल होती है वह कैरियर होती है। यदि इनमें दोनों और जो क्रोमोजोम्स हैं उनमें दोनों में जीन्स अगर अफेक्टेड है तभी फीमेल्स में colourblindness होगी। इसी तरह हम मेल्स में देखते हैं जो मेल होती है उनमें एक एक्स क्रोमोजोम्स होता है। यदि जो एक्स क्रोमोजोम्स में यदि यह अफेक्टेड है जो जीन, तो इसकी वजह से जो मेल्स होती हैं वह colourblindness होंगे, क्योंकि इनमें एक, एक केवल एक ही एक्स क्रोमोजोम्स होता है। यदि यह एक अफेक्टेड होता है तो जो मेल होगा वह कलर ब्लाइंड होगा।
इसी में हम देखते हैं कि जो मेल्स होते हैं वह ज़्यादा अफेक्टेड होती हैं और जो फीमेल्स होती हैं वह कैरियर फीमेल होती हैं, क्योंकि इनमें हेट्रोजाइगस कंडीशन में होती हैं तो इनमें जो colourblindness डिसीज़ है वह एक्सप्रेस नहीं होता है। इसके बाद हम देखते हैं colourblindness फीमेल। एग्जाम्पल में देखते हैं जो colourblindness फीमेल होती है और जो नॉर्मल, नॉर्मल मेल होता है, इनके मध्य क्रॉस कराया जाए तो जो गैमेट्स बनेंगे वह इस प्रकार से होंगे, X C X X and normal and Y. जो तो जो इसमें सन्स होंगे वह इनके मध्य अगर क्रॉस कराया जाएगा तो प्रोजेनी में जो ऑल सन्स होंगे वह कलर ब्लाइंड होंगे, क्योंकि इनकी जो फीमेल्स होती है वह कलर ब्लाइंडनेस है और इनमें जो क्रोमोजोम्स एक्स क्रोमोजोम्स है वह अफेक्टेड है और यह यदि मेल के साथ यह जाएगा तो इनके जो सन्स बनेंगे वह colourblindness होंगे, क्योंकि इनमें केवल एक ही क्रोमोजोम्स होता है। इसी प्रकार जो फीमेल्स होती है उनमें सभी फीमेल्स कैरियर होती हैं कि इनमें, क्योंकि इनमें यह एक एक्स जो क्रोमोजोम्स है वह अफेक्टेड है तथा एक नॉर्मल है। यह हेट्रोजाइगस कंडीशन में है, जिससे जो colourblindness डिसीज़ है वह एक्सप्रेस नहीं होती है। फीमेल्स में यदि यह होमोजाइगस कंडीशन में होती है और दोनों जीन्स यदि अफेक्टेड होते तभी जो फीमेल्स होती हैं वह कलर ब्लाइंड होती हैं। मेल के केस में हम देखते हैं कि इनमें केवल एक ही क्रोमोजोम्स एक्स होता है और यदि वह अफेक्टेड होता है तो सभी जो सन्स होंगे वह कलर ब्लाइंड होंगे। इसके बाद हम देखते हैं criss cross inheritance. Criss cross inheritance क्या होता है? इनमें यदि जो नॉर्मल फीमेल होती है और जो कलर ब्लाइंड मेल होता है, इनके मध्य अगर क्रॉस कराया जाएगा तो जो मेल्स बनेंगे वह नॉर्मल होंगे, क्योंकि इनमें जो फीमेल से जो क्रोमोजोम्स आ रहा है वह नॉर्मल है। इसके वजह से जो फर्स्ट जनरेशन होती है उनमें जो मेल्स होते हैं वह नॉर्मल होते हैं, किंतु जो फीमेल्स होती है वह कैरियर होती है, क्योंकि इनमें जो एक्स क्रोमोजोम्स होता है वह मेल से आ रहा है और इनकी वजह से जो फीमेल होती है वह कैरियर होती है। इसी प्रकार जो फीमेल जो फीमेल होती है उनके नॉर्मल में मेल के साथ यदि क्रॉस कराया जाता है तो सेकंड जनरेशन में हम देखते हैं कि जो मेल होते हैं वह कलर ब्लाइंड मेल होती हैं और जो फीमेल होती है वह नॉर्मल एवं कैरियर होती है। इसे ही हम क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस कहते हैं। यह फर्स्ट जनरेशन में जो यह डिसीज़ होता है वह एक्सप्रेस नहीं होता है, किंतु जो फीमेल होती है वह इनकी कैरियर होती है और यह जो फीमेल होती है इनका नॉर्मल मेल के साथ यदि क्रॉस कराया जाए तो नेक्स्ट जनरेशन में हम देखते हैं कि जो मेल होता है वह कलर ब्लाइंड मिलता है और जो फीमेल्स होती है वह नॉर्मल एवं कलर कैरियर होती हैं तथा जो मेल होती हैं वह कलर ब्लाइंड एवं नॉर्मल होते हैं।
colourblindness का हम सिम्टम्स देखते हैं। कुछ लोग हर रंग को देखने में सक्षम होते हैं लेकिन भेद नहीं कर सकते। जो कलर ब्लाइंड पीपल होता है वह हर जो प्रत्येक जो कलर है उसको देखने में सक्षम तो होता है किंतु उनमें डिफरेंस वो पता नहीं कर सकती। कुछ रंग कुछ लोग रंग बिल्कुल ही ना देख पाए, वे सिर्फ काले, सफ़ेद और भूरे रंग के रंगों को देखने में ही सक्षम हो सकते हैं, किंतु जो इस प्रकार से जो सिम्टम्स हैं वह बहुत कम लोगों में देखने को मिलता है। इसके बाद हम देखते हैं सेकंड है hemophilia. यह भी X-linked disorder है तथा यह जो डिसऑर्डर है वह रिसेसिव होता है। इसे हम रॉयल डिसीज भी कहते हैं। Hemophilia X-linked तथा यह डिसऑर्डर जो होता है वह रिसेसिव होता है। यह केवल होमोजाइगस कंडीशन में ही एक्सप्रेस होती है, हेटेरोजाइगस कंडीशन में यह डिसीज एक्सप्रेस नहीं होती है। Hemophilia is a rare disorder. इसमें जो ब्लड होता है वह सामान्य रूप से क्लॉट नहीं होता है। इनमें जो ब्लड क्लॉटिंग जो प्रोटीन्स होती हैं उनकी कमी होती है। ब्लड जो सामान्य रूप से ब्लड क्लॉटिंग में अनेक प्रोटीन्स बनते हैं, तो hemophilia जो डिसीज़ होती है उनमें यह जो प्रोटीन बन, वह नहीं बन पाती हैं, जिसकी वजह से जो ब्लड होता है वह ब्लड क्लॉटिंग नहीं हो पाता है। जो hemophilia होती है वह टू टाइप्स के होते हैं। पहला होता है hemophilia A and सेकंड होता है hemophilia B. तो इसमें हम फर्स्ट देखते हैं hemophilia A. इसे फैक्टर एट डिफिशियंसी या क्लासिक hemophilia भी कहते हैं। यह जो genetic disorder है वह क्लोटिंग प्रोटीन मिसिंग या डिफेक्टिव डिफेक्टिव फैक्टर एट के कारण होता है। यह फैक्टर एट के कारण की कमी के कारण जो डिसीज़ है वह hemophilia A है, जिससे जो ब्लड होता है वह क्लॉटिंग नहीं हो पाता है। Although it is a pass down from parents to children, यह पेरेंट्स से चिल्ड्रन में पास होता है। इसके बाद हम देखते हैं hemophilia B. Hemophilia B क्या होता है? इसे फैक्टर नाइन की कमी या क्रिसमस डिसीज़ भी कहा जाता है। यह genetic disorder है और यह क्लोटिंग प्रोटीन जो है फैक्टर नाइन की के कारण होता है। Although it is pass down from parents to children, यह भी पेरेंट्स से चिल्ड्रन में पास होता है। जो cause हम देखते हैं तो hemophilia जो होता है वह वंशानुगत होता है या पेरेंट्स से जो चिल्ड्रन है उनमें पास होता है, जिसके कारण यदि पेरेंट्स को यह डिसीज़ है तो वह उनके चिल्ड्रंस में भी यही डिसीज़ होगी।
हालांकि hemophilia से पीड़ित लगभग थर्टी परसेंट लोगों में डिसऑर्डर का कोई फैमिली हिस्ट्री नहीं है। फिर भी हम देखते हैं कि जो hemophilia डिसीज़ से जो पीड़ित हैं उनमें थर्टी परसेंट जो पीपल हैं उनमें इन जो डिसऑर्डर है उनका कोई फैमिली हिस्ट्री नहीं है या जेनेटिक नहीं है। इन लोगों में hemophilia एक जेनेटिक चेंज के कारण होता है। मैनिफेस्टेशन देखते हैं, signs of external bleeding, slow persistent prolonged bleeding. यदि कोई भी कहीं भी कट जाएगा या कहीं भी बॉडी में बॉडी में कट की वजह से यदि ब्लड जो ब्लीडिंग करती है तो यह उनमें क्लॉटिंग नहीं हो पाता है और यह हमेशा ब्लीड करते रहता है। For minor trauma and small cuts. इनमें जो ब्लड क्लॉटिंग प्रोटीन्स होती हैं इनमें फैक्टर एट और जो फैक्टर नाइन है इनकी कमी के कारण जो ब्लड होता है वह क्लॉट नहीं हो पाता है। इसके कारण ये जो और ब्लीडिंग होती रहती है। Hemophilia एक रॉयल डिसीज़ भी कहते हैं क्योंकि यह रॉयल फैमिलीज़ में पाया गया था।